नमस्कार साथियों, वेदांत क्लासेज के यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। विद्यार्थियों, आज हम चर्चा करेंगे 18 और 19 से रिलेटेड जितने भी करंट फैक्ट बनते हैं उसके बारे में। तो आज का जो पहला फैक्ट दिखाई दे रहा है आपको कि हाल ही में यूएस एयरफोर्स अधिकारी जिनका नाम है विद्यार्थियों मेडिसन मार्स ने मिस अमेरिका 2024 का ताज जीता। तो मिस अमेरिका 2024 का ताज जीतने वाली जो महिला बन गई है वो कौन बन गई है? मेडिसन मार्स। ये एयरफोर्स में अधिकारी है, यूएस एयरफोर्स अधिकारी है और इन्होंने अभी हाल ही में ताज हासिल कर लिया है। मेडिसन मार्स मिस अमेरिका का खिताब जीतने वाली पहली सक्रिय ड्यूटी वायुसेना के अधिकारी बन गई है विद्यार्थी। तो वो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये फर्स्ट लेडी बनी है जो ड्यूटी पर रहते हुए बनी है। इससे पहले उन्होंने मिस कोलोराडो का खिताब भी जीता था। अगर हम बात करें बहत्तरवां मिस यूनिवर्स 2023 किसने जीता है, तो सैनिस पलासियोस जो कि निकारागुआ की है उसने जीता है। और अगर बात करें इसकी मिस यूनिवर्स की शुरुआत कब से हुई थी, तो उन्नीस सौ बावन से इसकी शुरुआत हो गई थी। इसी प्रकार बात करें मिस वर्ल्ड 2021 जो सत्रहवां नंबर का था वो किसने जीता था? कैरोलिना बिलावस्का ने वो ताज जीता था और वो पोलैंड की रहने वाली है। और मार्च 2022 में दिया गया था उसको 2021 वाला। अभी देखिए 2022 वाला और 2023 वाला वो नहीं दिया गया है, अभी वो पेंडिंग है। और जिसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ इक्यावन में, कब से हुई थी? उन्नीस सौ इक्यावन में। आगे देखिएगा, हाल ही में हरियाणा में भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023 का आयोजन किया गया। तो हुआ अभी ये विद्यार्थियों, लेकिन इसका सन जो रखा गया है वो 2023 वाला रखा गया है। तो भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव ये कहाँ पर हो गया है अभी हाल ही में? ये हरियाणा में हुआ है। अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव बोलो चाहे इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल 2023 बोलो, बात एक ही है। इस बार इसका नौवां संस्करण था। कौन से नंबर का था? नौवां संस्करण था। 22 देशों ने इसमें भाग लिया और इसकी जो थीम थी इस बार की वो अमृत काल में विज्ञान और प्रौद्योगिकी सार्वजनिक आउटरीच इसकी थीम थी इस बार की। अगर आपसे बात पूछी जाए कि राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है, तो प्रतिवर्ष 28 फरवरी को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 28 फरवरी को मनाया जाता है। और विश्व विज्ञान दिवस पूछा जाए कब मनाया जाता है, तो 10 नवंबर को मनाया जाता है। इसके अलावा जब भी चर्चा में रहा था, जब अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव कुरुक्षेत्र हरियाणा में मनाया गया था उस समय, इसी प्रकार सूरजकुंड जो मेला है उसका आयोजन भी हरियाणा में हुआ था। बात करें हरियाणा के कुछ स्टैटिक पॉइंट की, तो इसकी राजधानी होती है चंडीगढ़ और यहाँ के जो वर्तमान में सीएम है उनका नाम है मनोहर लाल खट्टर, जो कि भारतीय जनता पार्टी से संबंधित है। बात करें यहाँ के राज्यपाल की, तो बंडारू दत्तात्रेय जी यहाँ के राज्यपाल है। लोकसभा सीट यहाँ से 10 जाती है और राज्यसभा की सीटें 5 है और यहाँ विधानसभा की सीट 90 है। राज्य पशु यहाँ का काला हिरण होता है जिसको ब्लैक बक भी कहते हैं। राज्य पक्षी श्याम फ्रैंकलिनो या काला तीतर और राज्य वृक्ष पीपल होता है। राज्य पुष्प कमल। वाहन होता है यहाँ का एचआर। वाहन अक्सर जो होता है वो क्या होता है हरियाणा का? एचआर होता है।
ये अपनी सीमा चार राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश के साथ अपनी सीमा साझा करता है। चार राज्य कौन कौन से हैं? हिमाचल प्रदेश, यूपी, पंजाब और राजस्थान और केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली। विद्यार्थियों बात करें यहाँ पे जिले कितने हैं तो 22 जिले हैं और 22वें नंबर का जिला कौन सा है? चरखी दादरी। कौन सा है? चरखी दादरी। यहाँ की प्रमुख झीलों की बात करें तो बसई वेटलैंड और बड़कल झील, सूरजकुंड, ब्रह्म सरोवर, दमदमा झील, सोहना झील, ये सब हरियाणा में ही है। नेशनल पार्क की बात करें यहाँ के प्रमुख नेशनल पार्क कौन कौन से हैं? सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान, कलेसर नेशनल पार्क, सिम्बलवारा राष्ट्रीय पार्क। इसके अलावा यहाँ की लोक नृत्यों की बात करें तो सांग नृत्य, फाग नृत्य, खोरिया नृत्य, डफ नृत्य, ये सब हरियाणा के ही हैं। मुख्य भाषा यहाँ की हिंदी होती है और दूसरी हरियाणवी होती है। विधानमंडल यहाँ का एक सदनात्मक है, अर्थात यहाँ केवल विधानसभा पाई जाती है, विधान परिषद नहीं होती है। स्थापना दिवस अपना जो मनाता है एक नवंबर को मनाता है। कब कब चर्चा में रहा हरियाणा तो इन पॉइंटों को भी देख लेते हैं। कुरुक्षेत्र हरियाणा में अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव शुरू हुआ था, कब से कब तक? 17 दिसंबर से लेकर 24 दिसंबर 2023 को चला, उस समय चर्चा में रहा था। इसके अलावा हरियाणा में ही विजय हजारे क्रिकेट टूर्नामेंट जीता और उसके अलावा पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट ने निजी क्षेत्र में स्थानीय लोगों के लिए जो 75% नौकरी आरक्षित की थी, हरियाणा सरकार के फैसले को रद्द कर दिया। और इसके अलावा हरियाणा के गुरुग्राम में राष्ट्रीय स्तर का जो सरस आजीविका मेला है 2023 वाला, वो आयोजित किया गया। 26 अक्टूबर से लेकर 11 नवंबर 2023 तक आयोजित हुआ। आगे देखिए, हाल ही में जो कश्मीर में झेलम स्टेडियम है उसका नाम चेंज कर दिया गया है और नाम विद्यार्थी उनका विपिन रावत जी के नाम पर उसका नाम रखा गया है। तो झेलम स्टेडियम का नाम क्या हो जाएगा? विपिन रावत स्टेडियम हो जाएगा, जो कि कश्मीर में स्थित है। ये भारत के पहले सीडीएस थे, यानी कि चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ थे। वर्तमान में ये चीफ ऑफ डिफेंस कौन है? तो अनिल चौहान जी है और दूसरे नंबर के हैं। तो पहले नंबर के कौन थे? विपिन रावत जी थे विद्यार्थियों। आगे देखिएगा, हाल ही में 16 जनवरी को राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस 2024 मनाया गया। राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस कब मनाया गया? अभी हाल ही में 16 जनवरी 2024 को मनाया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2021 में 16 जनवरी को राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस के रूप में घोषित किया था। 2021 में किया था। 16 जनवरी को क्या मनाया जाएगा? स्टार्टअप दिवस मनाया जाएगा। ये भारत की बढ़ती स्टार्टअप परिस्थिति तंत्र की मान्यता और उत्सव में एक महत्वपूर्ण दिन था। 10 जनवरी से लेकर 16 जनवरी तक सप्ताह को राष्ट्रीय स्टार्टअप सप्ताह के रूप में मनाया जा रहा है। तो राष्ट्रीय स्टार्टअप सप्ताह कब से कब तक चल रहा है? 10 जनवरी से लेकर 16 जनवरी तक। और दिवस कब मनाया गया? 16 जनवरी को मनाया गया। आगे देखिएगा, हाल ही में स्विट्जरलैंड के दावोस में विश्व आर्थिक मंच की चौवनवीं वार्षिक बैठक आयोजित की गई। तो विश्व आर्थिक मंच की चौवनवीं बैठक अभी हाल ही में कहाँ हुई विद्यार्थियों? दावोस में। और दावोस कहाँ पड़ता है? स्विट्जरलैंड में। देखिए ये 15 से लेकर 19 जनवरी 2024 तक आयोजित हो रही है और इसकी थीम है रीबिल्डिंग ट्रस्ट। क्या है? Rebuilding trust. और वैश्विक संघर्षों, जलवायु परिवर्तन और डीपफेक पर बढ़ती चिंताओं के बीच ये बैठक शुरू हुई है। इसका उद्घाटन संगीत समारोह सहारा रेगिस्तान और अमेजन वर्षावन को समर्पित था। भारतीय प्रतिनिधिमंडल में इसमें तीन केंद्रीय मंत्रियों ने भाग लिया और साथ ही में तीन सीएम ने भी इसमें भाग लिया। तीन केंद्रीय मंत्री कौन कौन है जिन्होंने इस बैठक में भाग लिया भारत की ओर से? एक तो स्मृति ईरानी जी, एक अश्विनी वैष्णव और एक हरदीप सिंह पुरी। अब मेरा आपसे एक सवाल है कि आप ये बताइए इनके पास कौन कौन सा मंत्रालय, जैसे स्मृति ईरानी है तो उनके पास कौन सा मंत्रालय है, अश्विनी वैष्णव जी के पास कौन कौन से मंत्रालय, कौन कौन से विभाग है, हरदीप सिंह पुरी जो कि एक केंद्रीय मंत्री है उनके पास कौन कौन से डिपार्टमेंट। इसी प्रकार जो तीन सीएम ने भाग लिया वो महाराष्ट्र के सीएम और तेलंगाना के सीएम और कर्नाटक के सीएम। और महाराष्ट्र के जो सीएम है उनका नाम एकनाथ शिंदे है और साथ ही में तेलंगाना के जो सीएम अभी हाल ही में नियुक्त हुए हैं रेवंत रेड्डी, उन्होंने भाग लिया। कर्नाटक के जो सीएम है सिद्धारमैया जी, उन्होंने भी इसमें भाग लिया। हाल ही में vice admiral A N Pramod नौसेना संचालन के महानिदेशक यानी कि डीजीएनओ का पदभार ग्रहण किया है। तो किसने किया है? इनका नाम याद रखना ए एन प्रमोद ने। ठीक है, अब डीजीएनओ का पूरा नाम पूछा जाए आपसे तो इसका पूरा नाम होता है director general of naval operations. अड़तीसवें इंटीग्रेटेड कैडेट कोर्स नौसेना अकादमी गोवा के पूर्व छात्र ए एन प्रमोद को 1 जुलाई 1990 को भारतीय नौसेना में नियुक्ति दी गई थी। इनके बारे में कुछ फैक्ट थे। इसके अलावा कब कब किन की नियुक्ति हुई है, अभी हाल ही में जो नियुक्ति की गई है उनको और देख लेते हैं। अभी हाल ही में अरुणा नायर को रेलवे बोर्ड की सचिव नियुक्त किया गया, उस समय चर्चा में रहा था, मैंने बताया भी था। रघुराम अय्यर को भारतीय ओलंपिक संघ का सीईओ नियुक्त किया गया। विकासशील एशियाई विकास बैंक के कार्यकारी निदेशक नियुक्त हुए। इंद्रमणि को बिम्स्टेक का महासचिव नियुक्त किया गया। जस्टिस संजीव खन्ना को नालसा का कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त किया गया। करण अडानी अडानी पोर्ट्स के नए मैनेजिंग डायरेक्टर बने। गीतिका मेहता को निविया इंडिया का मैनेजिंग डायरेक्टर नियुक्त किया गया। इसके अलावा अरविंद पनगड़िया जी सोलह वित्त आयोग के चेयरमैन बन गए हैं, अध्यक्ष बन गए हैं। प्रमोद अग्रवाल बीएससी के अध्यक्ष बन गए हैं। और अभी पाँच राज्यों के सीएम भी बने, जैसे भजनलाल शर्मा राजस्थान के, डॉक्टर मोहन यादव एमपी के, विष्णुदेव साय छत्तीसगढ़ के और लाल दुहोमा मिजोरम के और रेवंत रेड्डी तेलंगाना के बन गए हैं। आगे देखिएगा, हाल ही में ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों ने निपा वायरस के टीके का पहला मानव परीक्षण किया। तो किसने किया विद्यार्थियों? ये अभी हाल ही में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के द्वारा किया गया है।
आगे देखिएगा, पहले मानव परीक्षण में ऑक्सफोर्ड वैक्सीन समूह के नेतृत्व में 18 से 14 वर्ष की आयु के इक्यावन प्रतिभागियों को शामिल किया गया। वैक्सीन का नाम था H A D O X, यानी कि चेडोएक्स भी बोल सकते हैं, निपॉन बी इसका नाम है। निपा वायरस लगभग 75% मृत्यु दर वाली एक अत्यधिक घातक बीमारी है। निपा वायरस लगभग 75% मृत्यु दर वाली एक, ये वापिस हो गया। Nipah virus Singapore, Malaysia, Bangladesh और भारत जैसे कई एशियाई देशों में फैलने के लिए जिम्मेदार है। तो निपा वायरस के बारे में जानते होंगे आप, पहले अभी काफ़ी चर्चा में भी रहा था। इसके अलावा हाल ही में भारतीय थाई नौसेना के पहला द्विपक्षीय अभ्यास हुआ है। तो भारत और थाईलैंड के बीच में एक सैन्य अभ्यास हुआ है और उसका नाम क्या है? उसका नाम है एक्स अयुथया। क्या है? एक्स अयुथया उसका नाम है। तो देखिए इसको मैं बता देता हूँ। एक्स अयुथया जो नाम रखा गया है इसका, तो रखा गया एक तो अयोध्या के नाम पर और एक अयुत्या के नाम पर रखा गया है। अयुत्या थाईलैंड में है और अयोध्या कहाँ? भारत में, उत्तर प्रदेश में है। अभी राम मंदिर का यहाँ पर उद्घाटन भी होने वाला है। इसकी सांस्कृतिक महत्व का प्रतीक होते हुए इन दोनों का मिक्स, यानी कि अयोध्या और अयोध्या, तो तभी तो इसका नाम क्या रखा है? एक्स अयुथया। क्या रखा है? एक्स अयुथया रखा है। तो एक्स अयुथया ये दोनों शहरों के बीच साझा ऐतिहासिक विरासत और समृद्ध संबंधों को दर्शाता है। भारतीय नौसेना और रॉयल थाई सेना के बीच ये पहला द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास का आयोजन किया गया था। इसी प्रकार भारत और थाईलैंड के बीच में एक और सैन्य अभ्यास हुआ था कुछ समय पहले, वो कौन सा है? मैत्री। कौन सा है? मैत्री है। अब थाईलैंड चर्चा में आया तो थाईलैंड के बारे में हम कुछ स्टैटिक पॉइंट जान लेते हैं। थाईलैंड विद्यार्थियों एशिया महाद्वीप में एक देश है, इसकी राजधानी बैंकॉक है। वर्तमान में यहाँ के जो प्रधानमंत्री प्रयुत चंद ओचा है, राजा रमदसम है। यहाँ की मुद्रा थाई बेत होती है। थाईलैंड का प्राचीन नाम श्याम देश या श्याम मिलता है। ये दक्षिणी पूर्वी एशिया महाद्वीप में स्थित एक देश है। पूर्वी सीमा पर लाओस, कंबोडिया, दक्षिणी सीमा पर मलेशिया और पश्चिमी सीमा पर म्यांमार है। इसके अलावा थाईलैंड में भारत और ताइवान के पर्यटकों को छः महीनों के लिए वीजा मुक्त किया गया था। उस समय भी थाईलैंड चर्चा में रहा था, तब भी हमने इसके बारे में बात की थी। उसके अलावा देखिए हाल ही में दीव में, दमन दीव का नाम सुना ना आपने, तो दीव में हुए पहले बीच गेम्स 2024 में एमपी ओवरऑल चैंपियन बना। तो किसने जीता है? एमपी ने जीत लिया विद्यार्थी, ये सारे खिताब चैंपियनशिप एमपी के नाम रही है। तो मध्य प्रदेश बीच गेम्स में सात गोल्ड मेडल जीते हैं, इसी के साथ ही टोटल अठारह पदक हासिल करने करके समग्र चैंपियन के रूप में उभरा है। दूसरे स्थान पर महाराष्ट्र, जिसने तीन गोल्ड मेडल के साथ चौदह पदक हासिल किए।
ये आयोजन विद्यार्थियों 4 से लेकर 14 जनवरी 2024 को हुआ और कहाँ पर हुआ? दीव में। और दीव का भी जो घोग घोघला बीच है उस पर आयोजित हुआ था। और ये ऐसा पहला संस्करण है, इससे पहले कभी भी नहीं हुआ था, पहली बार हुआ। इस बीच गेम में आठ खेलों को शामिल किया गया था, जैसे beach volleyball, beach boxing, beach soccer, beach kabaddi और tug of war, sea swimming और मलखंब इत्यादि गेमों को इसमें शामिल किया गया था। आगे देखिएगा, हाल ही में पचहत्तरवा एमी पुरस्कार यानी कि एमी अवार्ड 2024 प्रदान किए गए हैं। वो देखो किस किस को प्रदान किए गए हैं। इसकी शुरुआत एमी अवार्ड देने की शुरुआत 1949 को हो गई थी। एमी अवार्ड्स अमेरिका में टेलीविजन में उत्कृष्टता के लिए दिया जाने वाला वार्षिक पुरस्कार है, इसके बारे में ये फैक्ट भी पता होना चाहिए। इस बार जो विजेताओं की लिस्ट है वो ड्रामा सीरीज में किसे मिला, कॉमेडी सीरीज में किसको मिला, तो ड्रामा सीरीज में तो सक्सेशन को मिला और कॉमेडी में मिला विद्यार्थियों the bear को, और lead actors a drama series में किसको मिला तो सारा स्नोक को मिला सक्सेशन के लिए, और lead actor in drama series किसको मिला है तो ये विद्यार्थियों कैरेन क्लुक को मिला है। आगे देखिएगा, हाल ही में भारतीय सेना ने जम्मू कश्मीर में ऑपरेशन सर्वशक्ति लॉन्च किया। तो ऑपरेशन सर्वशक्ति लॉन्च अभी हाल ही में किसके द्वारा किया गया है तो भारतीय सेना के द्वारा किया गया है। और कहां पर किया गया है, जो कि जम्मू केंद्र शासित प्रदेश है वहां पर। इसका मुख्य रूप से उद्देश्य है जो आतंकवादी है उनको ढूंढ ढूंढ कर निकालना। देखिए इसका उद्देश्य जम्मू कश्मीर में राजौरी पुंछ बेल्ट में यानी कि छिपे आतंकवादियों को बाहर निकालना है। पंद्रह कोर्स पंद्रह और सोलह कोर्स के सैनिक विभिन्न एजेंसियों के साथ पाकिस्तान प्रायोजित आतंकवादियों को लक्षित करने के लिए मल्टी एजेंसी प्रयास का एक हिस्सा है। भारत में ऐसे 2003 में भी एक सफल अभियान किया गया था जिसका नाम था ऑपरेशन सर्प विनाश। क्या था? ऑपरेशन सर्प विनाश। तो ऑपरेशन सर्प विनाश चलाया गया था 2003 में, लेकिन अभी कौन सा चलाया गया है तो ये भी आपको पता होना चाहिए क्योंकि यहाँ से प्रश्न बनने की पूरी संभावना है। यह है ऑपरेशन सर्व शक्ति। ऐसे अभियान कई अभियान चला रखे हैं, कई बार चर्चा में भी आते हैं तो हम डिस्कस करते हैं उनके बारे में। और हाल ही में हिमाचल प्रदेश में माई स्कूल माई प्राइड नामक अभियान शुरू किया गया। तो ये माई स्कूल माई प्राइड नामक अभियान कौन सी गवर्नमेंट के द्वारा शुरू किया गया है तो हिमाचल की गवर्नमेंट के द्वारा इसको शुरू कर दिया गया है। और में विद्यार्थी बात करें कि दूसरा स्थान क्या लगा गया, देखिए हिमाचल, देखिए इसको दूसरा स्थान जो रहा वो बिहार का, तीसरा रहा एमपी का। ये रिपोर्ट नौ वर्षों के अध्ययन कर जारी की गई 2003। नहीं, ये अलग विद्यार्थी, ये फैक्ट नहीं है, थोड़ा आगे देखिए। हिमाचल प्रदेश की बात करें अगर हम तो हिमाचल प्रदेश का गठन हुआ 25 जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को, और वर्तमान में यहाँ की जो राजधानी है वो शिमला है जो कि समर कैपिटल होती है, और एक दूसरी है धर्मशाला जो कि विंटर कैपिटल है। और वर्तमान में यहाँ के जो सीएम है वो कौन है? सुखविंदर सिंह सुक्खू जी। देखिए अगर विद्यार्थी मैं एक एक फैक्ट को ऐसे लिखने लगूंगा ना तो उसमें समय ज़्यादा लगेगा। ये लिखा हुआ है, इसको अगर मैं अंडरलाइन करके आपको समझा रहा हूँ तो जल्दी रिकॉल हो जाएगा, जल्दी आप बहुत कम समय में अधिक से अधिक फैक्ट पढ़ सकते हैं। मैं ऐसे पढ़ा रहा हूँ आपको, ध्यान दीजिए। और सुखविंदर सुखविंदर सिंह सुक्खू जी विद्यार्थियों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी से संबंधित है। यहाँ के जो राज्यपाल है उनका नाम शिव प्रताप शुक्ला जी है। लोकसभा सीट यहाँ से चार जाती है और राज्यसभा की सीट तीन जाती है और विधानसभा की सीटें यहाँ सिक्सटी एट है। राज्य पशु यहाँ का कस्तूरी मृग, जिसे हम हिम तेंदुआ भी कहते हैं। राज्य पक्षी जुजराना है, मोनल विजन या फेजेंट के नाम से जाना जाता है या वेस्टर्न ट्रागोपन भी कहते हैं। राज्य वृक्ष यहाँ का देवदार है। राज्य पुष्प यहाँ का गुलाबी बुरांस या पिंक रोडोडेंड्रोन है। और यहाँ का वाहन अक्सर होता है एचपी। क्या होता है? एचपी होता है। और बात करें यहाँ के जो हाईकोर्ट है उसके जो मुख्य न्यायाधीश है वो कौन है? मोहम्मद रफीक जी है। सीमा किस किस के साथ साझा करता है? तो उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, हरियाणा, पंजाब, जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख और साथ ही में चाइना के साथ अपनी सीमा साझा करता है। बारह जिले हैं। नेशनल पार्क कौन कौन से यहाँ पे? ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क है, पिन वैली नेशनल पार्क है और इंद्र किला नेशनल पार्क है और खीर गंगा नेशनल पार्क है, सिंबल बारा नेशनल पार्क है, शिकारी देवी अभ्यारण्य भी यहाँ पर ही स्थित है। और झील कौन कौन सी यहाँ? खजियर झील, पारासर झील, रेणुका झील, चंद्रताल झील, सूरजताल वगैरह सब यही हैं। दर्रे कौन कौन से हैं यहाँ पर? सिपकिला, रोहतांग दर्रा, बड़ालाचा दर्रा और कालीछो दर्रा, कुगती दर्रा, ये सब यहाँ पे प्रमुख दर्रे हैं। लोक नृत्य कौन कौन से हैं यहाँ पे? नाटी, डांगी, छपेली, कड़ती, घूघटी, ये सारे यहाँ के लोक नृत्य हैं। चर्चित स्थलों में कौन कौन से आते हैं? तो कसौली, धर्मशाला और मनाली है। मुख्य भाषा यहाँ की हिंदी है। उसके अलावा कागरी, लाहौली ये भी है। विधानमंडल यहाँ पर एक सदनात्मक है। राज्य अपना स्थापना दिवस का मनाता है, पंद्रह अप्रैल को मनाता है। और प्रमुख बांध कौन कौन से यहाँ पर? पोंग बांध जो कि ब्यास नदी पर है, पंडो बांध, भाखड़ा नांगल बांध भी इससे संबंधित ही है, सतलज नदी पर बना हुआ है। और चमेरा बांध है। और जीआई टैग टैग किस किस को पदार्थ को दिया गया है? तो चंबा रुमाल को दिया गया है। कांगड़ा पेंटिंग जो है यहाँ की उसको जीआई टैग प्राप्त हो चुका है। कुल्लू सोल को, चंबा चप्पल को और लाहौरी बुने हुए मोजे या दस्ताने उनको भी प्राप्त हो चुका है जीआई टैग। इसके अलावा कब कब चर्चा में रहा हिमाचल प्रदेश, तो इन पॉइंट को भी हम देख लेते हैं। हिमाचल प्रदेश राज्य सरकार ने राजीव गांधी स्वरोजगार स्टार्टअप योजना शुरू की, तब चर्चा में रहा। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू के द्वारा सपनों का संचय योजना भी शुरू की गई। इसके अलावा सुख आश्रय योजना भी इसके द्वारा चलाई जा रही है। मुख्यमंत्री विद्यार्थी प्रोत्साहन योजना है, इंदिरा गांधी महिला सम्मान निधि है, संजीवनी परियोजना है। हट्टी समुदाय को एसटी का दर्जा देने वाला राज्य कौन सा बना है? वो हिमाचल प्रदेश। राजीव गांधी स्वरोजगार स्टार्टअप योजना भी इसके द्वारा शुरू की गई, सपनों का संचय तो आ गया। इसके अलावा हस्तशिल्प एवं हथकरघा निगम का जो नाम बदलकर विद्यार्थियों क्या कर दिया गया है, हिमक्राफ्ट निगम कर दिया गया है। तब भी इस चर्चा में रहा था जब भी हमने बात की। इसके अलावा सशक्त महिला ऋण योजना शुरू की है इसने और ग्रीन हाइड्रोजन पॉलिसी घोषणा की है। स्पीति घाटी महिलाओं के लिए पंद्रह सौ रुपये मासिक प्रोत्साहन राशि की मंजूरी दी गई। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश ने 2025 तक पहला ग्रीन प्रदेश बनने का भी अपना लक्ष्य रखा है। साथ ही में स्वतंत्र भारत के पहले मतदाता जिनका नाम था श्याम शरण नेगी, इंपॉर्टेंट ध्यान रखना, इनका निधन हुआ था, वो भी हिमाचल प्रदेश के थे। हिमाचल प्रदेश सरकार ने किसानों की मदद के लिए हिमकैड योजना शुरू की विद्यार्थियों। इसके अलावा एक कैबिनेट प्रणाली लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा बना था? वो हिमाचल प्रदेश बना। साथ ही में देश का पहला एलपीजी सक्षम और धूम्रपान मुक्त राज्य कौन सा बना? हिमाचल प्रदेश। दुनिया का सबसे ऊंचा मतदाता मतदान केंद्र हिमाचल प्रदेश में है, जिसका नाम है तासीगंग। और single use plastic by bag योजना जो शुरू की गई वो भी हिमाचल प्रदेश के द्वारा, और नारी को नमन योजना जो शुरू की गई वो भी हिमाचल प्रदेश के द्वारा ही शुरू की। इसके अलावा हाल ही में उड़ीसा में धनु यात्रा त्योहार शुरू किया गया। तो धनु यात्रा त्योहार कहाँ पर मनाया जाता है? उड़ीसा में मनाया जाता है, ध्यान रखिए। यह उत्सव 11 दिनों तक चलता है। इसमें भगवान कृष्ण और कृष्ण के जो मामा कंस थे उनका प्रदर्शन किया जाता है। और ये आपको दिखाया भी दे रहा है, देखो इमेज में सीधा सीधा कृष्ण भगवान और ये मामा कंस के बारे में इसमें दिखाया गया है। अब उड़ीसा चर्चा में आया है तो उड़ीसा के बारे में कुछ स्टेटिक पॉइंट है। जैसे उड़ीसा का गठन कब हुआ? एक अप्रैल 1936 को। ये प्रतिवर्ष एक अप्रैल को उड़ीसा अपना स्थापना दिवस मनाता है, जिसको हम उत्कल दिवस के नाम से भी जानते हैं। वर्तमान में यहाँ की जो राजधानी है वो भुवनेश्वर है। उड़ीसा के जो सीएम है वर्तमान में नवीन पटनायक जी हैं, जो कि बीजद पार्टी से संबंधित है। बीजद का पूरा नाम होता है बीजू जनता दल, और जो कि पांचवी बार बने हैं, लगातार मुख्यमंत्री बने हैं। वर्तमान यहाँ के राज्यपाल रघुवर दास जी है। इनसे पहले प्रोफेसर गणेशी लाल हुआ करते थे। वर्तमान लोकसभा सीट यहाँ से 21 जाती है, राज्यसभा की सीटें 10 जाती है। और देखो उड़ीसा से राज्यसभा की सीटें कितनी जाती है? 10। इसी प्रकार राजस्थान से भी कितनी जाती है? 10 जाती है। तो उड़ीसा और राजस्थान की राज्यसभा सीटें समान है, ध्यान रखना। वर्तमान में यहाँ से विधानसभा सीटें एक सौ सैंतालीस है, जिलों की संख्या 30 है। राज्य पशु यहाँ का सांबर है, राज्य पक्षी इंडियन रोलर है, वृक्ष बरगद है और पुष्प अशोक होता है। वाहन अक्सर यहाँ का ओडी होता है। क्या होता है? ओडी होता है। नेशनल पार्क जैसे नंदन कानन जूलॉजिकल नेशनल पार्क यहीं है, भितरकनिका राष्ट्रीय उद्यान यहीं है, नंदन कानन वन्य जीव अभ्यारण्य यहीं हो गया, सिमलीपाल हो गया। इसके अलावा जो ब्लैक टाइगर के लिए फेमस है, चंद का हाथी बिहार यहाँ पर ही है, सतकोसिया टाइगर रिजर्व यहीं है, गहीरमठ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये भी उड़ीसा में ही है। जैसे झीलों में भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील चिल्का झील है, वो भी यहाँ पर ही स्थित है। तो लेगुन लेक के नाम से पुकारते हैं भारत, और उसका नाम क्या है? चिल्का झील है।
और अंशुपा झील भी यहीं है, कंजिया झील यहाँ है। सीमा किस किस के साथ साझा करता है? तो वेस्ट बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश के साथ। यहाँ का जो राज्य गान है वो वंदे उत्कल जननी यहाँ का राज्य गान है। कलिंग को विद्यार्थी उड़ीसा का पूर्व नाम बताया गया है कि कलिंग जो कलिंग का युद्ध का नाम सुना होगा अशोक महान के समय, आप मौर्य काल में जब पढ़ते हैं तो उसमें अशोक महान का नाम आता है। प्रमुख महोत्सव कौन कौन से यहाँ पे? कलिंग महोत्सव है, कोणार्क नृत्य है, और इसके अलावा चंदन यात्रा महोत्सव है, छतर यात्रा महोत्सव है, इसके अलावा रजा पर्व है, और ना ना खाई महोत्सव है, बाली यात्रा महोत्सव है, छऊ महोत्सव है, कोयता बंदना महोत्सव है, शीतल षष्ठी पर्व यहाँ मनाया जाता है, धनु यात्रा या धनु यात्रा पर्व भी यहाँ ही मनाया जाता है, त्योहार जिसको बोलते हैं। लोक नृत्य घुमरा, छाव, सवारी, संचार, पेका, गरुड़वान। चर्चित स्थल कौन कौन से हैं यहाँ के? जैसे कटक, जगन्नाथ मंदिर, कोणार्क, पारादीप वगैरह सब है यहाँ के। यहाँ की पहली महिला जो अध्यक्ष बनी थी विधानसभा की वो कौन बनी थी? परमिला मलिक। कौन बनी? परमिला मलिक बनी थी। उड़ीसा एक अप्रैल 1936 को बंगाल और बिहार से अलग हुआ था। इस राज्य का मूल ना मूल रूप से जो उड़ीसा कहा जाता था, लेकिन लोकसभा ने उड़ीसा विधेयक और संविधान विधेयक एक सौ तेरहवां संशोधन बिल मार्च 2011 में इसका नाम बदलकर कौन सा कर दिया गया? उड़ीसा नाम रख दिया गया। तो अभी वर्तमान में उड़ीसा ना कहकर इसको क्या कहते हैं? ओडिशा कहते हैं। उड़ीसा कब कब चर्चा में रहता है कि उड़ीसा की जो लांजिया, सोरा, डोंगरिया, कोंद, सोल वो जीआई टैग दिया गया, उस समय चर्चा में रहा। उसके अलावा जो पूरी उड़ीसा में चौंतीसवें अंतर्राष्ट्रीय कोणार्क नृत्य महोत्सव का आयोजन किया गया, तब चर्चा में रहा। इसके अलावा भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला 2023 उड़ीसा राज्य ने प्रदर्शन में उत्कृष्टता के लिए गोल्ड मेडल जीता था, उसमें जब भी चर्चा में रहा। उड़ीसा के जो सीएम ने ग्राम पंचायत बैंकिंग के लिए अम्मा बैंक का अनावरण किया था। इसके अलावा कटक उड़ीसा में एशिया का सबसे बड़ा ओपन एयर वार्षिक व्यापार मेला आयोजित हुआ, जिससे बाली यात्रा शुरू किया गया। अगला है, हाल ही में उत्तर प्रदेश ने नीति आयोग के अनुसार सर्वाधिक गरीबी में कमी दर्ज करने वाला राज्य बन गया। तो गरीबी में सबसे ज्यादा कमी होने वाला जो राज्य बन गया है वो कौन सा बन गया है? यूपी बन गया है। ये रिपोर्ट किसने जारी की है? नीति आयोग के द्वारा ये रिपोर्ट जारी की गई है। ये कुछ आंकड़े हैं, आप इन आंकड़ों को देख सकते हैं, रिपोर्ट ले सकते हैं। देखिए नीति आयोग चर्चा में आया तो हम नीति आयोग के बारे में कुछ स्टैटिक पॉइंट जानते हैं। सबसे पहले तो एन I T I इसको लिखते हैं, और नीति आयोग का पूरा नाम क्या होता है? National Institution for Transforming India. क्या होता है? National Institution for Transforming India होता है। हिंदी में इसको बोलते हैं राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्थान। तो नीति आयोग का पूरा नाम पता होना चाहिए। इसे योजना आयोग के स्थान पर लाया गया था और इसको कब इसकी स्थापना हुई थी, इसका गठन कब हुआ था? तो 1 जनवरी 2015 को हुआ था विद्यार्थियों। योजना आयोग पंचवर्षीय योजना पर काम करता था, ये थोड़ा दीर्घकालीन योजना के ऊपर काम करता है।
देखो, नीति आयोग भारत सरकार के द्वारा गठित एक संस्थान है जिसे योजना आयोग के स्थान पर लाया गया है। योजना आयोग 15 मार्च 1950 को योजना आयोग का गठन हुआ था। अब देखिए, नीति आयोग में एक अध्यक्ष होता है जिसको हम पदेन अध्यक्ष के नाम से पुकारते हैं। जो भी भारत का प्रधानमंत्री होगा वो नीति आयोग का अध्यक्ष होगा। भारत के पहले जब इसका गठन हुआ 2015 में, तो उस समय पीएम कौन हुआ करते थे? तो उस समय नरेंद्र मोदी। और वर्तमान में भी कौन है? नरेंद्र मोदी। तो इसके जो पदेन अध्यक्ष में पहली बार बात करें कि पहला पदेन अध्यक्ष कौन था? नरेंद्र मोदी, जो कि भारत के प्रधानमंत्री थे। और वर्तमान में भी कौन है? नरेंद्र मोदी, क्योंकि वो वर्तमान में प्रधानमंत्री हैं। नरेंद्र मोदी प्रथम और वर्तमान दोनों में ही विद्यार्थियों अध्यक्ष रहे। एक इसमें उपाध्यक्ष भी होता है और इस उपाध्यक्ष की जो नियुक्ति है वो प्रधानमंत्री के द्वारा की जाती है, मतलब पदेन अध्यक्ष के द्वारा की जाती है। और उपाध्यक्ष को कैबिनेट मंत्री का दर्जा भी प्राप्त होता है। पहली बार बनाया गया वो किसको उपाध्यक्ष बनाया गया? अरविंद पनगड़िया को बनाया गया, जिनका कार्यकाल 2015 से 17 तक रहा। अरविंद पनगड़िया जी वर्तमान में क्या बन गए हैं? सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष बन गए हैं। किसके? सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष बन गए। वर्तमान में इसकी उपाध्यक्ष कौन है? सुमन बेरी है। एक मई 2022 से इनका कार्यकाल शुरू हो गया। साथ ही में इसमें एक सीईओ भी होता है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, हिंदी में बोलते हैं मुख्य कार्यकारी अधिकारी भी होता है। ये भारत सरकार का सचिव यानी कि आईएएस होता है, प्रधानमंत्री के द्वारा एक निश्चित कार्यकाल के लिए नियुक्त किया जाता है। मतलब मुख्य कार्यकारी के रूप में इसकी जो नियुक्ति होती है, होने को तो आईएएस ऑफिसर होता है और सचिव रैंक का आईएएस ऑफिसर होता है, लेकिन नियुक्त कौन करता है? पीएम ही करता है निश्चित कार्यकाल के लिए। और पहली बार जो नियुक्त किया गया वो किसको नियुक्त किया गया? सिंधु सूरी, सिंधु सूरी खुल्लर को। और लेकिन वर्तमान में कौन है? अगर वर्तमान से इसको अपडेट करें तो बी वी आर सुब्रमण्यम है। कौन है? बी वी आर सुब्रमण्यम है। ध्यान। अगला विद्यार्थियों कोई क्वेश्चन नहीं है, केवल मोटिवेशनल बातें हैं। वो इंसान दुनिया जीतने की हिम्मत रखता है जो इंसान अकेले चलने की हिम्मत रखता है। तो विद्यार्थियों, वह व्यक्ति अपना पूरा जीवन जीत सकता है, अपनी इंसानियत जीत सकता है, पूरी दुनिया को जीत सकता है। कौन सा इंसान? जो अकेला चलने की हिम्मत रखता है। तो मोटिवेशनल कोड के साथ आज की क्लास हमारी ऑफ होती है। आपको क्लास कैसी लगी? अच्छी लगी है तो अधिक से अधिक लोगों के साथ शेयर कीजिए।